नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोगों को NCERT book class ninth Sanskrit chapter दो, सदाचार, उत्तम आचरण, संस्कृत खंड पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, सत्ता सजना नाम कुवंती, शब्दार्थ, आचार, आचरण सद, सत्य सही, विचारंती सोचते हैं, वंदंती बोलते हैं, आचरंती आचरण करते हैं, भवंती होते हैं, स्वकी यानी अपनी शिष्ट सभ्यतापूर्ण अनुशासित। संदर्भ, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के अंतर्गत संस्कृत खंड के सदाचार नामक पाठ से लिया गया है। इसमें सदाचार के महत्व पर प्रकाश डाला गया है। हिंदी अनुवाद, सत अर्थात सज्जनों का आचरण ही सदाचार है। जो लोग सत्य ही विचारते हैं, सत्य ही बोलते हैं और सत्य ही सत्य का ही आचरण करते हैं, वही सज्जन होते हैं। और सज्जन लोग जैसा आचरण करते हैं वैसा ही आचरण सदाचार होता है। सदाचार से ही सज्जन लोग अपनी इंद्रियों को वश में करके सबके साथ शिष्टता का व्यवहार करते हैं। प्रश्न नंबर दो, विनय ही डैश अनुकरणी शब्दार्थ, विनय विनम्रता, भूषणम गहना, उद्भवती उत्पन्न होती है, अपितु बल्कि विविधा अनेक प्रकार के विकसंती विकसित होते हैं। दक्षिणम उदारता संयम, इच्छाओं का दमन, निर्भीकता, निडर, अस्माक हमारी प्रतिष्ठा, सम्मान, सदाचार परायण तथा सदाचार का पालन करने लगे। शिक्षरेन सीखे जननी माता एतेसा इनका अनुकरणीय अनुकरण करने अनुकरण करना चाहिए। हिंदी अनुवाद, विनय ही मनुष्य का आभूषण है। विनयशील मनुष्य सब लोगों का प्रिय होता हो जाता है। विनय सदाचार से ही पैदा होता है। सदाचार से केवल विनय ही नहीं अपितु अनेक प्रकार के अन्य सद्गुण भी विकसित होते हैं, जैसे धैर्य, उदारता, संयम, आत्मविश्वास और निर्भयता। हमारी भारत भूमि की भारत भूमि की प्रतिष्ठा संसार में सदाचार के कारण ही थी। पृथ्वी पर सब मनुष्यों को अपना अपना चरित्र भारत के सदाचार का पालन करने वाले मनुष्य से सीखना चाहिए। भारत भूमि अनेक सदाचारी पुरुषों की माता है। इन महापुरुषों के आचरण को अनुकरण करना चाहिए। प्रश्न नंबर तीन, सदाचार नाम डैश निरो निरोतु निरोतु संकेते शब्दार्थ, युक्ता हार उचित भोजन, विरारेण भ्रमण से, युक्त स्वप्न व बोधेन उचित शयन और जागरण से संभवती संभव होना संभव होता है। युक्तम उचित अनुयुक्त अनुचित निर्णेतुं शक्यते निर्णय किया जा सकता है। हिंदी अनुवाद। नियम और संयम के पालन का नाम सदाचार है। इंद्रिय संयम सदाचार के मूल में स्थित है। इंद्रिय संयम उचित आहार और व्यवहार तथा उचित संयम और आचरण से संभव होता है। क्या उचित है और क्या अनुचित है, इसका सदाचार से ही निर्णय किया जा सकता है। प्रश्न नंबर चार, यह कोसपि पुरुषा डैश अपि वर्णित शब्दार्थ कोसपि कोई भी गता प्राप्त हुई है, अधीते पढ़ता है, सेते सोता है, जागृति जागता है, अभ्युदय गच्छति अभ्युदय गच्छति उन्नति को प्राप्त होता है। हिंदी अनुवाद, जो कोई भी मनुष्य महान हुए हैं वे संयम और सदाचार से ही उन्नति को प्राप्त हुए हैं। जो मनुष्य नियम पूर्वक पढ़ता है, समय पर सोता है, जागता है, खाता है और पीता है, वह निश्चित ही उन्नति को प्राप्त करता है। सदाचार का महत्व शास्त्रों में भी वर्णित है। प्रश्न नंबर पाँच, श्लोक एक, सर्वलक्षण हीनोसपि वर्षाणि जीवति। शब्दार्थ, सर्वलक्षण हीनोस्पि सभी शुभ गुणों से रहित होने पर भी सत वर्षाणी सौ वर्षों तक। हिंदी अनुवाद, सभी गुण सभी शुभ गुणों लक्षणों से रहित होने पर भी जो मनुष्य सदा सदाचारी है, श्रद्धावान और धैर्य रहित है, वह सौ वर्षों तक जीवित रहता है। श्लोक नंबर दो, आचारा लभते डैश परम धनम। शब्दार्थ, आचारा लभते सदाचार से प्राप्त करता है। हनायुरा चाला लभते ही प्लस आयु प्लस आचा रात प्लस लभते श्रियम लक्ष्मी धन संपत्ति परम उत्तम श्रेष्ठ। हिंदी अनुवाद, मनुष्य उत्तम आचरण से ही दीर्घ आयु प्राप्त करता है। सद आचरण से मनुष्य धन संपत्ति लक्ष्मी को प्राप्त करता है। सद आचरण से ही मनुष्य कीर्ति को प्राप्त करता है। सदाचार परम श्रेष्ठ धन है। प्रश्न नंबर छह, अतः एवं सदाचार डैश विनष्ट भवति। शब्दार्थ, उक्त कहा है, आयाति आता है, याति चला जाता है, तही तो हिंदी अनुवाद, इसलिए सदाचार की सब प्रकार से रक्षा करनी चाहिए। महाभारत में सत्य ही कहा गया है कि हमें सदा चरित्र की रक्षा करनी चाहिए। धन तो आता है और चला जाता है, किंतु यदि चरित्र नष्ट हो जाए तो सब कुछ नष्ट हो जाता है। प्रश्न नंबर सात, वृंत यत्तलेन डैश हतो हत शब्दार्थ, वृत्त चरित्र संक्षेप रक्षा करती करनी चाहिए। वित्त मैत्री वित्तम प्लस एति, धन आता है, अक्षीणो कुछ भी नष्ट नहीं हुआ, अहो नष्ट हुआ, हत मरा हुआ। हिंदी अनुवाद, चरित्र की यत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए। धन आता है और चला जाता है। धन से क्षीण हुआ मनुष्य क्षीण नहीं होता, लेकिन चरित्र से हीन होकर नष्ट हो जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.